पठान मूवी का मैक्सिमम सीन दुबई में सूट हुआ है ये लोकेशन दुबई के बुर्जिक खलिफा के समीब का है यूए के फेमस टॉक्सों के पॉपलर होश्ट पठान मूवी के सेट पर नजर आए है उनका नाम अनस भुकस है पठान मूवी में एक बार फिर साहरुख खान को लंबे बालों में दोस्तों हम लोग देख पाएंगे और उनका यह लूक हूबहू डाउन सीरीज से मिलता है दुबई के मैदान रेस कुर्स का या प्यारा सा लोकेशन है यहां सारुख खान एर्थ गुरूल गाजी की तरह खोड़े पर इस्टंट करते नजर आ रहे है पठान मुवी का या एक्शन सिक्वेंस चलती ट्रक पर सूट हुआ है यहां न तो उन्होंने कोई सपोर्टिंग वायर लगा रखा है और नहीं क्रेन के सारे उन्हें सपोर्ट मिला है लेकिन गौर करने वाली बात यह है कि यह एक्शन सिक्वेंस खुद साहरुक खान ने नहीं किया है बल्गी उनके डवल बॉड़ी द्वारा यह सीन पर फॉर्म किया जा रहा है फिल्म के अगले सुटिंग में साहरुक खान एक हमर गाड़ी के छट पर सूट करते नजर आ रहे है एक्शली यहाँ एक्शन सिक्वेंस उन्होंने खुद से किया है यहाँ किसी भी परकार का डवल बॉड़ी नहीं है और यहाँ बिल्कुल रियल इस्टंट है यह तो चलती गाड़ी पर इस तरह के एक्शन सिक्वेंस परफॉर्म करना खतरनाक है क्योंकि आप देख सकते हो कि जिस गाड़ी के उपर साहरुक खान फाइटिंग कर रहे हैं उसकी स्पीड कितनी है और उन्होंने किसी भी परकार का सपोर्टिंग वायर भी नहीं लगा करते हैं दूब़ई में साहरुख खान की काफी इज़त है दूबई में साहरुख खान का एक आल लिसान भंगला भी है वहीं दूबई के रोयल फामली से भी उनकी अच्छी बंती है तबी तो किंग खान के जन्म दिवस पर बूर्ज खलिभा भी उन्हें जन्म दिन की बध कराए गए थे दुबाई का कारचेजिंग एक्षन सिक्वेंस पठान मुवी का क्लाइमेक्स हो सकता है क्योंकि इसके बिहाइंड द सीन में काफी खतरनाक स्टंट यहां को देखने को मिल रहे हैं या एक्षन सिक्वेंस हॉलिवूड लेवल की है जैसा कि जेम्स बॉंड और क्रूज की फिल्मों में दिखाई देता है इस एक्षन सिक्वेंस को कई लोगों द्वारा सूटे किया जा रहा है और यह काफी दिनों तक चला है जिसमें कुछ सीन दिन के हैं तो कहीं रात के सिंग भी इस सूटिंग में आपको देखने को मिल रहे है सबसे इंट्रेस्टिंग फैक्ट तो यह है कि इतनी बड़ी सूटिंग में वी एफेक्स वर्क बिल्कुल भी नहीं दिखा है क्योंकि दुबई की सूटिंग बिल्कुल रियल है और पबलिक प्लेस में सूटिंग हो रही है इसी एक्षन सिक्वेंस में हेलिकॉप्टर भी दिखाई दे रहे हैं वैसे कहने की बात नहीं है क्योंकि सिधार्थ आनंद अपनी फिल्मों में रियलिस्टिक टच देने के लिए जाने जाते हैं उनकी वार मुवी भी रियल लोकेशन पर ही सूट करी गई थी बहुत कम वी एफेक्स उनकी फिल्मों में देखने को मिलता ह यदि आपने वार मुवी का बिहाइंड दसीन वीडियो नहीं देखा है तो उसे हमारे चैनल से चेक आउट आप कर सकते हो साहरुक खान का इस्टार्डम तो देखिए पिछले पांस सालों में एक वी फिल्म नहीं चली इसके बावजुद उन्होंने पठान के लिए हंड्रेड करोर रुपए लिये हैं उमेर संदु ने ट्वीट करते हुए साहरुक खान की फीस के बारे में लोग को बताया था उन्होंने कहा कि ऑफिसियली साहरुक खान बॉलिवुड के हाईएस बैड एक्टर बन चुके हैं पठान के साथ ही एटली कुमार के निर्देशन में अल्लु अर्जुन के एक और मुवी आ रही है जो पुस्पा पार्ट टू के बाद आएगी जिसके लिए अल्लु अर्जुन ने भी हंडेड करोड रुपए लिये हैं इस बात को कमेंट में आप जरूर बताना पठान मुवी में साहरुक खान एक अंडर कावर एजिन्ट का किरदार निभा रहे हैं उनके मिशन के दोरान एक अफ्रिकन मार्केट भी दिखाया गया है जिसमें हत्यारों की खरिद बिक्री होती है दरसल यह सेट मुंबई के फिल्म सीटी में ही तयार किया गया है एंड मुवी का 30% हिसा अफगानिस्तान के पहाडियों और वादियों में सूट करना था लेकिन युद्ध की स्तिती की वज़ा से रियल लोकेशन जाना असंभव हो गया था इसलिए फिल्मेकर सिधार्थ आनंद फिल्म सीटी मुंबई में ही अफगानिस्तान का सीट तयार की है जहां कुछ सौर्ट वी एफेक्स स्टूडियों के भी है जैसा कि सिधार्थ आनंद ने रितिक रोसन की फिल्म वार को भी निर्देशन किया था जो बॉलिवुड की हाइस्ट ओपनिंग फिल्म है और ये रितिक रोसन के लाइफ की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मुवी भी है अब सिधार्थ आनंद जी का दूसरा धमा का हमे पठान में देखने को मिलेगा ये सराज फिल्म के बैनर तले पठान मुवी बन रही है जबकि टाइगर जिंदा है एक था टाइगर और टाइगर थरी फ्रेंचाइजी भी ये सराज फिल्म की ही है पठान मुवी को लेकर सलमान खान ने ओफिसिल्म का हिस्सा होंगे उनका रोल मूवी में एक special appearance की तरह नहीं है बलकि एक बड़ी time duration में उन्हें हम देख पाएंगे पूरे 20 मिनट के सीन में सलमान खान हेलिकॉप्टर से पठान मूवी में entry लेंगे और वो सारुक खान को रसियन माफिया से बचा कर लाएंगे एक्चुली टाइगर फ्रेंचाइजी में सलमान एक raw agent है वहीं पठान में सारुक raw agent ही होंगे इस मूवी के जड़िये यसराज फिल्म सो marvel cinematic universe की तरह अपना खुद का एक spy universe बना रहा है जिसमें फिलहाल तो पठान के साथ टाइगर को जोड़ा जा रहा है और सलमान खान की टा मूवी के characters भी पठान की अगली series में देखने को मिल जाए क्योंकि रितिक रौशन की war को भी यसराज फिल्म ने ही बनाया है